नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Pm Modi CGL paper leak पर Hemant Soren सरकार पर जमकर बरसे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand की Hemant Soren सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा है कि सत्ता में बने रहने के लिए Jharkhand में नया वोट बैंक तैयार किया जा रहा है। Jharkhand को बलि चढ़ाकर वोट बैंक का खेल चल रहा है। इनका ये खेल कितना खतरनाक है, संताल परगना इसका जीता जागता सबूत है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा पहले जैसी नहीं रही, अब वह कांग्रेस और राजद के रंग में रंग गई है। युवाओं का हक मारा जा रहा है और लाखों रुपए में पेपर बेचे जा रहे हैं। राज्य सरकार के संरक्षण में पेपर लीक गिरोह काम कर रहा है। बता दें, हजारीबाग के मटवारी मैदान में वे बुधवार को बीजेपी की परिवर्तन महासभा को संबोधित कर रहे थे। पीएम मोदी ने कहा है कि अब जेएमएम भी कांग्रेस और आरजेडी के रंग में रंग गई है, ये वो पुरानी जेएमएम नहीं है। आज जेएमएम पर कांग्रेस के इकोसिस्टम ने कब्जा कर लिया है। आज जेएमएम पर कांग्रेस का भूत सवार है। भाषा बदली, चरित्र बदला और अब ये Jharkhand की आत्मा को ही बदलना चाहते हैं। जेएमएम और कांग्रेस वाले Jharkhand में घोटाले पर घोटाले कर रहे हैं। प्रदेश सरकार के संरक्षण में यहाँ पेपर लीक कराने वाले गिरोह चल रहे हैं। लाखों रुपए में एक एक पेपर बेचकर यहाँ के युवाओं का हक मारा जा रहा है। करोड़ों करोड़ रुपए कमाए जा रहे हैं और ये पैसा उनके मालिकों तक ऊपर तक जाता है। ये पूरी सरकार भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। जेएसएससी कार्यालय घेराव मामले में पंद्रह अभ्यर्थियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज। रांची के नामकुम में jssc CGL की परीक्षा के अभ्यर्थियों द्वारा पुलिस पर पथराव और धक्का मुक्की के मामले में प्राथमिकी दर्ज की गई है। नामकुम थाने में दर्ज प्राथमिकी में पंद्रह नामजद अभ्यर्थियों और एक हजार अज्ञात को आरोपी बनाया गया है। बता दें, कार्यपालक दंडाधिकारी जफर आलम की ओर से थाने में दिए गए आवेदन में आरोपियों पर धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन का आरोप लगाया गया है। आवेदन में कहा गया है कि निषेधाज्ञा लगाने के बावजूद सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थी jssc CGL परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर जेएसएससी कार्यालय के पास जमा हुए। दिन भर छात्रों ने हंगामा और सरकार विरोधी नारे लगाए। शाम में जेएसएससी सचिव के साथ छात्रों का प्रतिनिधिमंडल की वार्ता हुई। वार्ता के बाद जब प्रतिनिधिमंडल बाहर निकलकर आंदोलन कर रहे छात्रों की जानकारी दी। इसी दौरान कई छात्र उग्र हो गए और पुलिस पर पथराव शुरू कर दिया। इसमें कई पुलिसकर्मी घायल हो गए। कई सरकारी वाहनों को भी क्षतिग्रस्त कर दिया गया। पुलिस की सख्ती के बाद सभी अभ्यर्थी मौके से फरार हुए। घायल पुलिसकर्मियों को अस्पताल भेजा गया है। रोटी, बेटी और माटी के लिए Jharkhand में परिवर्तन जरूरी। Jharkhand विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand की धरती से राज्य में सत्तारूढ़ दलों Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल पर जमकर हमला बोला है। भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन यात्रा के समापन समारोह को संबोधित करते हुए बुधवार को पीएम मोदी ने कहा है कि आज जो परिवर्तन यात्रा का समापन हो रहा है, यह Jharkhand के लिए नई सुबह की शुरुआत साबित होगी। प्रधानमंत्री ने कहा है कि हमारा एक ही नारा है, रोटी, बेटी और माटी। इसके लिए हम Jharkhand में परिवर्तन लाकर रहेंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का चरित्र ही दलित, वंचित और आदिवासी विरोधी है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ने ऐसी नीतियां बनाई थी कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लोग कभी आगे नहीं बढ़ पाए। इनकी सरकार का यही उद्देश्य था, इसलिए कांग्रेस पार्टी ने हमेशा से एससी, एसटी और ओबीसी के आरक्षण का विरोध किया है। पीएम मोदी ने हजारीबाग से दी 40 एकलव्य आदर्श विद्यालय की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को गांधी जयंती पर झारखंड के हजारीबाग जिले की धरती से 40 एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों का लोकार्पण किया है। बता दें, सत्रह सौ छब्बीस पॉइंट दो करोड़ रुपए की लागत से इन विद्यालयों का निर्माण किया गया है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान के तहत ग्यारह सौ आठ पॉइंट दो करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले 25 एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय का भी शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हजारीबाग के विनोबा भावे विश्वविद्यालय में आयोजित कार्यक्रम में धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान का शुभारंभ किया, जिसकी लागत उनासी पॉइंट एक पाँच छः करोड़ रुपए है। वहीं पीएम मोदी ने ग्यारह सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच पाँच करोड़ रुपए की लागत से बनी तेरह सौ सतासी किलोमीटर सड़क को भी राष्ट्र को समर्पित किया है। प्रधानमंत्री ने पीएम जनमन के तहत घरों के विद्युतीकरण भी राष्ट्र को समर्पित किया। इसके तहत एक सौ सत्तर पॉइंट सात चार करोड़ रुपए की लागत से पचहत्तर हजार आठ सौ चौरासी अभ्यर्थियों के घर बिजली पहुंची। पीएम जनमन के तहत पचपन सौ संतावन लाभार्थी गांवों में पेयजल की आपूर्ति शुरू हो गई है। पीएम ने इसको भी राष्ट्र को समर्पित किया है। लातेहार चौकीदार भर्ती में अनियमितता, ओएमआर सीट में परीक्षा की मांग। लातेहार चौकीदार पद के हाल ही में हुए लिखित परीक्षा व जारी परीक्षा फल में अनियमितता बरती गई है। साथ ही त्रुटिपूर्ण परिणाम जारी किया गया। उक्त बातें अभ्यर्थियों ने बुधवार को पथ निर्माण विभाग विश्रामागार परिसर में आयोजित प्रेस वार्ता में कही है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि लातेहार जिले में सौ रिक्त पदों के लिए चौकीदार नियुक्ति निकाली गई थी। विज्ञापन जारी नियुक्ति नियमावली के अनुसार रिक्त पदों के लिए शारीरिक जांच व दौड़ के लिए एक तीन के हिसाब से तीन गुना अभ्यर्थियों को मेधा सूची बनानी चाहिए थी, पर मेधा सूची में दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों का ही नाम शामिल है। इसमें एसटी कोटे के नियमानुसार 117 अभ्यर्थियों का नाम होना चाहिए था, पर सूची में 127 है। इसी प्रकार जनरल कोटे में सैंतालीस पदों के लिए 141 के बजाय एक सौ सैंतालीस और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षित चौदह सीटों में सिर्फ तीन अभ्यर्थियों का ही नाम शामिल है। पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा विभाग कोटे में किनका चयन हुआ है, यह अभी स्पष्ट नहीं है। पीएम मोदी बोले, एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण बीजेपी के कारण सुरक्षित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांधी जयंती पर झारखंड के हजारीबाग में थे मटवारी मैदान में आयोजित बीजेपी की परिवर्तन महासभा में उन्होंने झारखंड के पिछड़ेपन के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के गठबंधन से चल रही हेमंत सोरेन सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। पीएम मोदी ने कहा है कि इस सरकार के हटने के बाद ही राज्य का विकास हो सकता है। भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी इस सरकार ने आदिवासियों के साथ साथ युवाओं को भी ठगा। सत्ता में बने रहने के लिए राज्य सरकार नया वोट बैंक बनाकर खतरनाक खेल खेल रही है। संताल परगना इसका प्रमाण है। बीजेपी की सरकार बनेगी तो रोटी, बेटी और माटी की रक्षा सुनिश्चित की जाएगी। बीजेपी के कारण ही एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण सुरक्षित है। वहीं प्रधानमंत्री ने परिवर्तन महासभा में हुंकार भरते हुए कहा है कि डंके की चोट पर कह रहा हूँ कि जब तक बीजेपी है तब तक एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण कोई नहीं छीन सकता। jssc CGL आंसर की आपत्ति दर्ज करने की तिथि समाप्त। Jharkhand सीजीएल परीक्षा जो कि 21 और 22 सितंबर को आयोजित हुई थी, उसका आंसर की 27 सितंबर को आयोग द्वारा जारी कर दिया गया था और आंसर की पर ऑब्जेक्शन दर्ज करने की आखिरी तिथि समाप्त हो गई है। बता दें कि पहले ऑब्जेक्शन विंडो 30 सितंबर तक ही खुला था, लेकिन फिर इसकी तारीख को बढ़ाकर 2 अक्टूबर तक कर दिया गया। बता दें, ऑब्जेक्शन बंद हो जाने के बाद कुछ ही दिनों में फाइनल आंसर की जारी किया जाएगा। उसके बाद परीक्षा के परिणाम भी घोषित कर दिए जाएंगे। बता दें कि जेएसएससी द्वारा आंसर की की ऑब्जेक्शन विंडो बंद होने के बाद 3 से 4 दिन में एक फाइनल आंसर की जारी किया जाएगा। यह अनुमान लगाया जा रहा है कि उसके 8 से 10 दिन बाद परिणाम भी घोषित किए जाएंगे। Jharkhand मौसम में बदलाव, रांची में हल्की बारिश। Jharkhand में गुरुवार यानी दुर्गा पूजा के पहले दिन हल्की बारिश का पूर्वानुमान लगाया जा रहा है। बारिश के छींटों के साथ बादल गरजेंगे और वज्रपात की भी आशंका है। हल्की बारिश का अनुमान है। बता दें, Jharkhand में गुरुवार को बादल छाए रहेंगे और कहीं-कहीं पर हल्की बारिश और बादल गरजने का पूर्वानुमान लगाया गया है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार शहर की हवाओं में उमस भी रहेगी। मौसम केंद्र के अनुसार गुरुवार को तापमान 31 डिग्री तक रहेगा। वहीं रात में तापमान घटने की संभावना भी है। इसी के साथ कई इलाकों में बादल गरजने के साथ हल्की बारिश की संभावना है। वहीं इसी के साथ हवाओं में उमस और नमी भी रहेगी। बता दें, पिछले 24 घंटे की तरह ही गुरुवार को भी आसमान में बादल छाए रहेंगे और आसमान में बिजली की भी संभावना है। झामुमो का पीएम मोदी पर पलटवार, घुसपैठ की बात क्यों कर रहे? हजारीबाग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जनसभा में सत्तारूढ़ गठबंधन के विरुद्ध लगाए गए आरोपों पर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पलटवार किया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि घुसपैठ और डेमोग्राफी चेंज होने की बात प्रधानमंत्री क्यों कर रहे हैं, यह तो केंद्र सरकार का विषय है और उन्हें स्वयं इस पर जवाब देने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री के चेहरे पर आदिवासियों मूलवासियों का भय साफ दिखा। उन्हें आदिवासी मुख्यमंत्री Hemant Soren से डर लगता है, क्योंकि राज्य में उनकी सरकार के दौरान तत्कालीन मुख्यमंत्री और भाजपा के वर्तमान अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और उनके सहयोगी सुदेश महतो ने ओबीसी का आरक्षण 27 से घटाकर 14% कर दिया था। हमारी सरकार ने उसे फिर से 27% करने संबंधी बिल पास कर दिया है। सरकार बदलेगी तो सबका हिसाब होगा, पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गांधी जयंती के अवसर पर हजारीबाग स्थित गांधी मैदान में राज्य की महागठबंधन की सरकार के खिलाफ जमकर बरसे। मोदी ने कहा है कि हमारी लड़ाई रोटी, बेटी और माटी बचाने की लड़ाई है। झामुमो पर तंज कसते हुए कहा है कि इन्होंने आदिवासियों की जमीन तो लूटी ही, सेना की जमीन तक को नहीं छोड़ा। कहा, पिछले 2 हफ्तों में हजारों तबादले हुए, सरकार बदलते ही इन तबादलों का हिसाब होगा। उन्होंने Jharkhand में घुसपैठ की समस्या को उठाते हुए कहा है कि बांग्लादेशियों की संख्या बढ़ रही है और आदिवासियों की संख्या कम हो रही है।
Jharkhand में दो और गृह रक्षक अरेस्ट, विभाग में हड़कंप। गृह रक्षा वाहिनी Jharkhand में लगातार अनियमितता उजागर हो रहा है। डीजी अनिल पलटा के आदेश पर चल रही विभागीय जांच के दौरान बुधवार को दो और गृह रक्षक पकड़े गए हैं। इनमें गढ़वा जिला में तैनात रामजी यादव व रांची जिला का अजीत महतो शामिल हैं। दोनों गृह रक्षा वाहिनी मुख्यालय रांची में कार्यरत थे। बता दें, रांची के जिला समादेष्टा कौशिक कुमार की पूछताछ में दोनों ने स्वीकार किया है कि वे पूर्व कंपनी कमांडर कैलाश यादव के अधीन काम करते थे। कंपनी कमांडर के कहने पर ही वे फर्जी सिपाही नंबर आवंटित करते थे और जाली कागजात तैयार कर आम आदमी को गृह रक्षक बनाकर उनसे काम लेते थे। फर्जीवाड़ा उजागर होने के बाद गृह रक्षा वाहिनी मुख्यालय ने दोनों को पकड़कर रांची के धुर्वा थाने के अनुसंधानकर्ता को सौंप दिया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालयों में बारहवीं तक की पढ़ाई। नक्सल पीड़ित परिवार के बच्चों, अनाथों एवं मानव तस्करी के शिकार बच्चों की शिक्षा के लिए संचालित नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय में अब बारहवीं तक पढ़ाई होगी। समग्र शिक्षा अभियान के मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली राज्य कार्यकारिणी समिति की मंगलवार को हुई बैठक में इन विद्यालयों को बारहवीं तक अपग्रेड करने के प्रस्ताव पर स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। इसके लिए इन विद्यालयों में आवश्यक संरचनाएं विकसित की जाएगी तथा अनुबंध पर शिक्षक बहाल किए जाएंगे। अभी तक इन विद्यालयों में दसवीं तक ही पढ़ाई होती है। राज्य में ऐसे कुल छब्बीस आवासीय विद्यालय संचालित हैं। बीजेपी के 21 आरोपितों पर पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश। रांची में 23 अगस्त को भारतीय जनता युवा मोर्चा के मोरहाबादी मैदान में रैली के दौरान पुलिसकर्मियों और कार्यकर्ताओं के बीच झड़प के मामले में हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। साथ ही पूर्व केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, सांसद संजय सेठ, बीडी राम समेत इक्कीस आरोपितों के खिलाफ पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश बरकरार रखा है। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से बताया गया है कि कार्यक्रम के आयोजन के लिए अनुमति ली गई थी, लेकिन कई तरह की हरकतें की गई, जिस कारण सरकारी काम में बाधा पहुंचा था। इस कारण सभी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। इस पर अदालत ने सरकार को विस्तृत जानकारी देने का आदेश दिया है। अगली सुनवाई तीन सप्ताह बाद होगी। बाबूलाल मरांडी पर मानगो थाना में शिकायत दर्ज। जमशेदपुर के मानगो थाना में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के विरुद्ध झामुमो नेता अरुण सिंह राजा ने शिकायत दर्ज कराई है। इसमें आरोप लगाया गया है कि टीवी चैनलों एवं इंटरनेट मीडिया के माध्यम से एक साजिश के तहत प्रदेश के मुख्यमंत्री Hemant Soren के विरुद्ध गलत और अपमानित करने वाली बयानबाजी की जा रही है। मुख्यमंत्री के पिता का Jharkhand के निर्माण में एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है तथा उनके परिवार का हमारे Jharkhand में बहुत सम्मान है। भाजपा की परिवर्तन संकल्प यात्रा मंगलवार को रांची पहुंची। इस अवसर पर रांची महानगर भाजपा अध्यक्ष अरुण साहू ने परिवर्तन संकल्प यात्रा रथ का स्वागत किया। इसके बाद भाजपा कार्यकर्ताओं ने बाइक जुलूस निकालकर परिवर्तन यात्रा के साथ चांदनी चौक से अल्बर्ट एक्का चौक तक भ्रमण किया है।
फर्जी प्रमाण पत्र पर चौकीदार की नौकरी एफआईआर दर्ज। गढ़वा जिले के धुरकी थाना क्षेत्र में फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर चौकीदार की नौकरी लेने का एक मामला सामने आया है। मामले में प्राथमिकी दर्ज कर आगे की कानूनी कार्रवाई की जा रही है। बताया जा रहा है कि गढ़वा के धुरकी के फाटापानी के उपेंद्र तुरिया नामक व्यक्ति के अनुकंपा के आधार पर 2010 में चौकीदार के पद पर नियुक्ति हुई थी। नियुक्ति के द्वारा उपेंद्र की तरफ से शैक्षणिक प्रमाण पत्र जमा किया गया था। यह शैक्षणिक प्रमाण पत्र भवनाथपुर के केतार के स्कूल का था। 2014 में गढ़वा जिला प्रशासन की तरफ से पूरे मामले में शैक्षणिक प्रमाण पत्र की जांच की गई। इसके बाद चौकीदार उपेंद्र तुरिया को बर्खास्त कर दिया गया था। वहीं उपेंद्र तुरिया पूरे मामले में पलामू के कमिश्नर के पास अपील किया गया। इसके बाद से उसे दोबारा नौकरी पर बहाल की गई, लेकिन जांच जारी थी। वहीं अठारह में मुख्य सचिव की तरफ से अनुकंपा पर आधारित चौकीदार की नियुक्ति के मामले में रिपोर्ट मांगी गई थी। पूरे मामले में फिर से उपेंद्र तुरिया के मामले में शैक्षणिक प्रमाण पत्र फिर से फर्जी पाया गया। मंत्री बन्ना गुप्ता ने एमजीएम का किया निरीक्षण। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जमशेदपुर में बुधवार को एमजीएम कॉलेज का निरीक्षण किया। इस मौके पर प्रधान सचिव स्वास्थ्य विभाग, अभियान निदेशक, एनएचएम उपायुक्त, वरीय पुलिस अधीक्षक एवं सिटी एसपी मौजूद रहे। बता दें कि मुख्यमंत्री Hemant Soren के द्वारा एमजीएम मेडिकल कॉलेज में पाँच दस दो हज़ार चौबीस को शाम पाँच बजे अस्पताल का ओपीडी सेवा शुभारंभ एवं उद्घाटन प्रस्तावित है। इसी को लेकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को एमजीएम कॉलेज परिसर का निरीक्षण कर निर्माण कार्यों का जायजा लिया। इस अवसर पर प्रधान सचिव स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के अजय कुमार सिंह, अभियान निदेशक एनएचएम अबू इमरान, जिला उपायुक्त अन्यन मित्तल, वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल मौजूद रहे। शिक्षा विभाग में रिश्वत का खेल। धनबाद जिले का प्राथमिक शिक्षा विभाग इन दिनों सुर्खियों में है। एक तरफ 19 अक्टूबर को होने वाले संघ के संगठनिक चुनाव को लेकर शिक्षकों के बीच गहमागहमी है, वहीं दूसरी तरफ शिक्षकों के एक गुट ने जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय पर हरेक काम के लिए रिश्वत का रेट फिक्स करने का आरोप लगाया है। बता दें, बलियापुर अंचल में पदस्थापित शिक्षक राजेश कुमार पॉल ने तो रिश्वत का बाकायदा चार्ट बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। इस रेट लिस्ट के मुताबिक ईएल ग्रांट कराने के लिए एक हज़ार, मेडिकल के लिए एक से पाँच हज़ार और पीएफ लोन के लिए एक हज़ार प्रति एक लाख और प्रतिनियुक्ति के लिए पंद्रह हज़ार प्रति तीन महीने, वेतन निर्धारण के लिए आठ हज़ार, लेखा में तीन से चार हज़ार, एच आर ए के लिए आठ हज़ार, छोटे एरियर के लिए पाँच सौ और बड़े एरियर के लिए एक हज़ार प्रति एक लाख और सेवा संपुष्टि के लिए एक हज़ार, स्थानांतरण के लिए पचास हज़ार से डेढ़ लाख और सेवानिवृत्ति लाभ के लिए तीस से चालीस हज़ार तक शिक्षकों से वसूला जा रहा है। हेमंत सरकार के खिलाफ परिवर्तन यात्रा बन गई आंधी। शिवराज सिंह। Jharkhand चुनाव प्रभारी सह केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि हेमंत सरकार के खिलाफ परिवर्तन यात्रा अब आंधी बन गई है। इस आंधी में कांग्रेस झामुमो सूखे पत्तों की तरह उड़ जाएगी। Hemant Soren ने युवाओं के साथ वादा खिलाफी की है, नौकरी और भत्ता के नाम पर ठगने का कार्य किया है। Hemant Soren की सरकार में अब तक सत्रह बार पेपर लीक हो चुका है, जिसका सरगना भी हेमंत सरकार ही है।
उत्पाद विभाग के दौड़ में युवाओं की मौत स्वाभाविक नहीं बल्कि हेमंत सरकार द्वारा हत्या करवाई गई। चूल्हे खर्च के नाम पर महिलाओं को ठगने का काम किया गया। इस सरकार में पैसे लेकर ट्रांसफर पोस्टिंग का धंधा किया जा रहा है। मनरेगा, जल जीवन मिशन और केंद्रीय योजनाओं का पैसा भी हेमंत सरकार लूट ले रही है। हेमंत सरकार के नेताओं और उनके नौकर व अधिकारियों के घरों से छापों में पैसे की पहाड़ मिल रहा है। बेटी रोटी और माटी की सुरक्षा के लिए भाजपा की सरकार बनानी है। धनबाद में गैंगस्टरों ने आधा दर्जन कारोबारियों का जारी किया पर्चा। धनबाद के जमीन कारोबारी शहाबुद्दीन सिद्दीकी की हत्या के बाद वासेपुर में एक बार फिर दहशत का माहौल है। पूरे इलाके में इसकी भी चर्चा है कि शहाबुद्दीन के अलावा भी आधा दर्जन कारोबारियों के नाम का पर्चा गैंगस्टरों ने जारी किया है। यह खबर फैलने के बाद वे वासेपुर में डर का माहौल है। इसी बीच बुधवार की शाम शहाबुद्दीन के शव को सुपुर्द एक खाक किया गया। बता दें, जनाजे में काफ़ी भीड़ थी। अनहोनी की आशंका को देखते हुए वासेपुर और पंडरपाला में काफ़ी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की गई। पुलिस बलों की तैनाती के बीच ही शहाबुद्दीन का अंतिम संस्कार किया गया। ज्ञात हो कि पंडरापाला निवासी जमीन कारोबारी शहाबुद्दीन की मंगलवार को नवाडीह स्थित कार्यालय के सामने गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। Jharkhand के अधिकार की मांग पर भाजपा की चुप्पी मुख्यमंत्री। प्रधानमंत्री के हजारीबाग दौरे के बाद मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। सीएम सोरेन ने एक पोस्ट के जरिए कहा है कि उन्हें उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री झारखंडियों के हक को हमें लौटाने की दिशा में ठोस कदम उठाएँगे, पर हमेशा की भांति ऐसा नहीं हुआ। हम दूसरे राज्यों की तरह कोई विशेष दर्जा नहीं मांग रहे, अपना हक मांग रहे हैं, पर इस पर पूरी की पूरी भाजपा की चुप्पी हमारा हक मारने की साजिश का हिस्सा है। सीएम सोरेन ने आगे कहा है कि यह एक सुनियोजित साजिश है, क्योंकि यह चुप्पी बताती है कि उन्हें Jharkhand के मूल निवासियों की चिंता नहीं है। वे बड़े कारपोरेट घरानों के हितों को हमारे हिस्सों के ऊपर रख रहे हैं। उन्होंने Jharkhand राज्य के निर्माण के पीछे के मूल उद्देश्य को दरकिनार कर दिया है और सिर्फ अपने हितों के लिए कार्य कर रहे हैं। उल्लेखनीय है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पिछले दिनों पत्र भेजकर केंद्रीय कोल कंपनियों पर Jharkhand का बकाया एक पॉइंट तीन छह लाख रुपए दिलाने की मांग की है। बापू और शास्त्री की जयंती पर राज्यपाल ने श्रद्धांजलि अर्पित की। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री और भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री की जयंती के अवसर पर Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने राजभवन में दोनों नेताओं के चित्र पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की है। इसके बाद राज्यपाल रांची के मोराबादी स्थित बापू वाटिका गए और वहां महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस अवसर पर एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया, जिसमें गायकों ने बापू के प्रिय भजन गाए। राज्यपाल ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि पूज्य बापू के सिद्धांत आज भी अत्यंत प्रासंगिक हैं। उन्होंने सत्य, अहिंसा और स्वच्छता का जो संदेश दिया था वह हमारे समाज के विकास के लिए महत्वपूर्ण है।
Jharkhand में पाँच और छः अक्टूबर को बारिश। Jharkhand में एक बार फिर मौसम खराब होने वाला है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के दौरान Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में छिटपुट गरज चमक के साथ बारिश की चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में पाँच और छः अक्टूबर को भी मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान जताया है। आईएमडी की ओर से जारी ऑल इंडिया वेदर बुलेटिन के मुताबिक इस हफ़्ते के दौरान Jharkhand के साथ बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उड़ीसा के विभिन्न हिस्सों में छिटपुट हल्की मध्यम की बारिश संभावना है। मौसम विभाग की माने तो दक्षिण पश्चिम मानसून जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी राजस्थान के बाकी हिस्सों में वापस चला गया है। हालाँकि दक्षिणी पूर्वी बांग्लादेश और उसके आसपास के इलाकों में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन और उससे निकल रही एक टर्फ के कारण चार अक्टूबर के आसपास उत्तरी बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास के इलाकों में एक कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। aaj se navratra शुरू। शारदीय नवरात्र गुरुवार से शुरू होगा। इसको लेकर राज्य भर में चहल पहल शुरू हो गई है। गुरुवार से नौ दिनों तक माँ देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना होगी। शारदीय नवरात्र के पहले दिन माता शैलपुत्री की उपासना की जाएगी। बता दें, सनातन धर्मावलंबी निराहार या फलाहार रहते हुए अपने घर, मंदिर व पूजा पंडालों में घट स्थापना के बाद दुर्गा सप्तशती, रामचरितमानस, सुंदरकांड, राम रक्षा शस्त्रो, दुर्गा सहस्त्र नाम, अर्लगा, कवच, कील, सिद्ध, कुंजिका, स्रोष्टो आदि पाठ करेंगे। वहीं शारदीय नवरात्रि की शुरुआत होते ही कलश स्थापना की जाएगी। इसे लेकर श्रद्धालुओं में खासा उत्साह देखा जा रहा है। महिला पुरुष खरीदारी करने में जुटे हैं। शहर के सभी दुकानों में काफी भीड़ देखी जा रही है। बेतला नेशनल पार्क खुला। पलामू टाइगर रिजर्व स्थित बेतला नेशनल पार्क तीन महीने के बाद दो अक्टूबर को पर्यटकों के भ्रमण के लिए खोल दिया गया है। पहले दिन 190 पर्यटकों ने बेतला नेशनल पार्क का भ्रमण किया। इससे पहले पीटीआर के field director Kumar Ashutosh, deputy director Brajesh Kant Jena व रेंजर शंकर पासवान ने उद्घाटन किया है। बता दें, पार्क घूमने वालों में कोलकाता के D Mukhopadhyay, K K Paul, S Ghosh, Kaushik Roy, A Halaik आदि के नाम शामिल हैं। इधर पार्क खुलते ही बेतला की रौनक बढ़ गई है। पार्क प्रबंधन द्वारा पहले ही दिन स्कूली बच्चों को निःशुल्क भ्रमण कराया गया। वहीं अन्य पर्यटकों को बढ़े हुए एंट्री फीस प्रति वाहन छः सौ रुपये की दर से भुगतान करना पड़ा। कोलकाता के पर्यटक एस घोष ने कहा है कि बेतला नेशनल पार्क काफ़ी खूबसूरत जगह है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.